Hello guys, welcome to cook with 7vik's mom. तो चलिए आज बनाएँगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चीज़ी ये cheese pull-apart bread की recipe जो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो आज मैंने बिल्कुल कम वेजिटेबल्स के साथ, बहुत ही कम ingredients के साथ इसे बना के रेडी किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले एक फ्राई पैन लिया है जिसमें मैंने आधा चम्मच butter डाला है। जब ये मेल्ट हो जाए butter, इसमें मैंने एक जो है medium size के प्याज को छोटे साइज़ में कट करके ऐड कर दिया है। साथ ही एक शिमला मिर्च को इसमें ऐड कर दिया है कट करके। इसके बाद एक medium size के टमाटर को भी इसमें कट करके ऐड कर दिया है। साथ ही इसमें एक तिहाई चम्मच नमक ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए
इसे ढक देंगे और इसे थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। तो बस जब ये इस तरीके से थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, इसके बाद हम कर देंगे गैस बंद। तो गैस बंद करने के बाद मैंने इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर दिया है, जो भी मिक्सचर हमने रेडी किया था वेजिटेबल्स का। इसके बाद इसमें वन थर्ड टेबल स्पून मैंने chilli flakes डाले हैं, एक तिहाई चम्मच oregano ऐड किया है इसमें। साथ ही इसमें एक चम्मच जो है मेयोनीज ऐड किए हैं और थोड़े से इसमें mozzarella cheese ऐड किए हैं। इसके बाद इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बस इस तरीके से अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने दो burger buns लिए हैं, इन्हें मैंने इस तरीके से कट लगा दिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से इन्हें कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद मैंने दो चम्मच मेल्टेड butter लिया है। इस butter में मैंने थोड़े से oregano को स्प्रिंकल किया है और साथ ही इसमें थोड़े से chilli flakes को भी स्प्रिंकल कर दिया है। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करके मैंने इस तरीके से बीच-बीच में अच्छे से इसे ग्रीस कर लिया है burger buns को। तो बस ग्रीस करने के बाद जो है मैंने जो वेजिटेबल्स अभी रेडी किए थे इन्हें इसमें इस तरीके से फिल कर दिया है। तो जितने भी कट्स लगाए थे इन सभी कट्स में सारे वेजिटेबल्स को इस तरीके से प्रेस करते हुए हमें फिल कर देना है। तो मैंने ये दोनों burger buns को फिल कर लिया है वेजिटेबल से। इसके बाद मैंने थोड़ी सी mozzarella cheese ली है। इस mozzarella cheese को भी मैंने इसके अंदर इस तरीके से फिल कर दिया है ऊपर की साइड से और साथ ही थोड़ा ऊपर भी मैंने इसे डाल दिया है। और इसके बाद थोड़े से oregano और chilli flakes को स्प्रिंकल कर देंगे इसके ऊपर। तो चलिए इसके बाद इसे अब हम सेकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया है जिसपे आधा चम्मच butter डाला है और जो हमने रेडी किए थे burger buns इन्हें इसमें रख देंगे और cheese के मेल्ट होने तक का वेट करेंगे। तो जैसे ही हमारी cheese मेल्ट हो जाए तो बस बिल्कुल रेडी है हमारी ये चीज़ीएस्ट pull-apart bread. बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में और बनाने में बहुत ही इजी है, बिल्कुल कम वेजिटेबल्स के साथ ही बन के रेडी है एंड ट्रस्ट में बहुत ही क्रंची बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा चीज़ी है ये। तो अगर आपको ये मेरी सिंपल सी recipe पसंद आए घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये। और मेरी recipe को लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।